BABAR AZAM के खिलाफ हो गई साजिश, इस बड़ी वजह के कारण से BABAR AZAM हो गए टीम से बाहर। नमस्कार, मेरा नाम है प्रियांशु नवानी और आप देख रहे हैं Sportsyaari. देखिए, जब से पाकिस्तान CRICKET बोर्ड में पाकिस्तान CRICKET के लिए नई सिलेक्शन कमेटी या फिर नई सिलेक्शन कमेटी के मेंबर्स अनाउंस हुए हैं, तब से एक अलग हलचल मच चुकी है और लगातार बातें चल रही है। क्यों? इसका कारण सिर्फ एक ही है, क्योंकि इस सिलेक्शन कमेटी ने जहां पे नए नए मेंबर्स आए थे उन्होंने एक ऐसा फैसला ले लिया जिसने पाकिस्तान CRICKET का चेहरा पूरी तरह से चेंज करके रख दिया। क्योंकि वहां पे BABAR AZAM इंग्लैंड सीरीज में बाहर हो गए, रिलीज कर दिया गया स्क्वाड से। इवन शाहीन को भी रिलीज कर दिया गया, नसीम को भी रिलीज कर दिया गया और सरफराज को भी रिलीज कर दिया गया। पर सबसे बड़ा नाम इस लिस्ट में कौन सा था? BABAR AZAM का। देखो, जैसे ही नए मेंबर्स आते सिलेक्शन कमेटी में और उसके बाद ये फैसला आना कहीं ना कहीं आपके दिमाग में थोड़े डाउट्स डालता है, क्योंकि BABAR AZAM की तो बहुत पहले से परफॉर्मेंस नहीं आ रही थी, तो पहले वो क्यों ड्रॉप नहीं हुए और एकदम से जैसे ही आपके नए मेंबर्स आए तो BABAR AZAM drop कैसे हो गए? देखिए, पहले तो आपको बता देते हैं कि सिलेक्शन कमेटी के नए नए मेंबर्स है कौन, वहां पे वो नए मेंबर्स का नाम क्या है, किन किन की एंट्री हुई है। यहाँ पे अगर आप देखें, अलीम डर दिख रहे हैं आपको, आकिब जावेद दिख रहे हैं और अजहर अली भी दिख रहे हैं आपको वहां पे। ये जो तीन इंपॉर्टेंट मेंबर्स आपके पहले तो। अब यहां पे अगर हम बात करें, एक नाम जो रिपोर्टेडली जो बातें भी चल रही है सामने, फैंस बात भी कर रहे हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे कि भैया आकिब जावेद ने BABAR AZAM को लेके बहुत पहले एक ऐसी स्टेटमेंट दी थी जो कि पूरी तरह से BABAR AZAM के अगेंस्ट थी और वहां पे साफ साफ समझ आ रहा था कि आकिब जावेद को BABAR AZAM as a player बिल्कुल भी नहीं पसंद। और आकिब जावेद सीधा सीधा बोल रहे थे कि हम तो बाबर को आउट ही नहीं करते हैं, ऐसा बोला गया था। एग्जैक्टली स्टेटमेंट क्या है वो भी आपको बताएंगे, पर यह बात तो क्लियर है कि जो आपके सिलेक्शन कमेटी के जो ये नए मेंबर आए ना, स्पेसिफिकली आकिब जावेद, इनको BABAR AZAM बिल्कुल भी नहीं पसंद। और रिपोर्टेडली ये भी सामने आया था कि जो आपका ये फैसला लिया गया ना BABAR AZAM को ड्रॉप करने का चलती सीरीज में, उसमें आकिब जावेद का भी से था कि भैया मेरे को तो नहीं चाहिए BABAR AZAM टीम के अंदर, जो बातें चल रही हैं। और सोशल मीडिया पे भी यही बात चल रही है कि आकिब जावेद ने कहीं ना कहीं BABAR AZAM के अगेंस्ट साजिश ही कर दी एक तरह से, कि उनको पसंद नहीं थे और उन्होंने आते ही उनको बाहर का रास्ता दिखा दिया। हालांकि वो स्टेटमेंट जो है वो आकिब जावेद ने बहुत पहले दी थी। अच्छा, आपको वही बता रहे थे हम कि एग्जैक्टली आकिब जावेद ने कहा क्या था BABAR AZAM के बारे में। उन्होंने कहा, जब हम कराची किंग्स के खिलाफ खेलते हैं और हमारा टोटल 180 या उसके आसपास होता है तो हम BABAR AZAM को आउट करने की कोशिश ही नहीं करते, क्योंकि फिर वो अपने तरीके से खेलते हैं और रिक्वायर्ड रेट बहुत बढ़ता रहता है। सीधी सीधी बात यहां पे यही कहा है उन्होंने कि जब हम कराची किंग्स के खिलाफ खेलते हैं और हमारा टोटल मतलब करीब 180 के आसपास होता है, ये बाय the way PSL के टाइम की बात है, तो उन्होंने बोला कि हमारा टोटल जो 180 के आसपास अगर हो जाता है तो फिर हम सामने वाली टीम में BABAR AZAM को आउट ही नहीं करते हैं।
क्योंकि BABAR AZAM फिर अपने तरीके से खेलता है, मतलब एक तरह से कहना चाह रहे हैं कि धीरे खेलता है, रिक्वायर्ड रेट ऊपर होता रहता है, और फिर होता क्या है कि भैया एंड में उन्होंने बोला तो नहीं, लेकिन फिर टीम हार ही जाती है, है ना। तो BABAR AZAM को इसलिए आउट नहीं करते, उनको पता कि BABAR AZAM इतना ढीला खेलता है 180 के चेज में कि वहां पे टीम फंसी जाती है पूरी की पूरी। तो एक तरह से सीधे सीधा बोल दिया कि भाई BABAR AZAM में कोई क्वालिटी ही नहीं है, एक तरीके से तो यही समझ आ रहा है। अब जैसे ही आकिब जावेद की एंट्री हुई तो BABAR AZAM का पत्ता साफ हो गया। और ये ऐसा लग रहा है कि भैया क्या बाबर के खिलाफ ये साजिश हुई है कि आते ही उनको बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। क्योंकि यार देखो, एक बात पर सच है, चाहे साजिश हुई हो चाहे जो मर्जी हुई हो, पर 18 इनिंग से कोई रन तो नहीं है इन बंदे के, इस बंदे के कोई रन नहीं है। पर आपको क्या लगता है कि BABAR AZAM को टीम से ड्रॉप करने का डिसीजन, रिलीज करने का डिसीजन सही है या नहीं? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। बट अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।